Hello everyone, welcome to my channel. My name is Satinder. So आज अभी अभी ऑफिशियली जो कि एप्पल ने लास्ट नाइट रिलीज़ की है iOS 14, सो वो मैंने अभी अपडेट किया है। सो मैं आपको बताऊंगा कि अपडेट के बाद कैसे कौन से फीचर्स जो कि मेनली ऐड हुए हैं अब आपके नए सॉफ्टवेयर में। सो आपको क्विकली आपको बताऊंगा दो चार टिप्स जो कि मुझे अच्छी लगी इनकी। तो चलिए शुरू करते हैं, आपको बताता हूँ। मैंने ऑलरेडी सॉफ्टवेयर जो अपडेट कर लिया है, सो आप देख सकते हैं कि इस ऑलरेडी अपडेटेड सो iOS 14.0। सो मैं आपको थोड़ी सी क्या चेंजेस आए इसमें आपको बताऊंगा। सो चलिए शुरू करते हैं। आप यहाँ पे होम स्क्रीन देख सकते हैं। पहले तो आपको यहाँ पे widgets मिलेंगे देखने को, एंड आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं अपने होम स्क्रीन के लिए। सो आप बहुत सारी ऐप्स देख रहे होंगे मेरी खुली। पहले ऐसे ही आता था, पहले ये आता था कि आप ऐसे कोई भी आपको ऐप चाहिए थी ऊपर से सर्च करते थे जहाँ, तो फिर बहुत ज़्यादा स्क्रॉल आगे आगे करके आपको बहुत ढूंढनी पड़ती थी ऐप। सो अभी इन्होंने चेंज किया है। आपको फर्स्ट थिंग आप बताऊंगा। सो अभी आपको, आपको करना क्या है, आपने लॉन्ग प्रेस करना है। पहले लॉन्ग प्रेस कर लिया तो आपके सामने ये नीचे लाइन आ रही है जो कि आपकी सारी ऐप्स हैं, और इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं जो कि एडिट हो रखे हैं आपके पेजेस, जो भी अपनी आपके अंदर फ़ोन के अंदर ऐप्स हैं सारी वो एडिट हो रखी हैं। अभी आपने क्या करना है, जो भी क्लिक हुई है वो अभी तक खुली हुई हैं। सो आपने अनक्लिक करना है इसको। कोई भी आप जो आपको लास्ट पेज है थी आपको नहीं चाहिए, आप इस पर क्लिक करते हैं वन बाय वन, और आप देख सकते हैं ये सारे आप देख सकते हैं सिर्फ आपके पास थ्री पेज खुले रह गए। सो आपने फिर लॉन्ग प्रेस करना है और फिर इसको क्लिक करना है। जो भी आप अनक्लिक करेंगे वो ऐप हाइड हो जाएंगी, डिलीट नहीं होगी, याद रखिए डिलीट नहीं होगी आपके फ़ोन से, सिर्फ हाइड होगी। सो हाइड हो जाएगी जब आपके ये सारी ऐप हाइड हो गई। देख सकते हैं आपने कौन कौन सा पेज खोल के रखना है, आपने उसके ऊपर क्लिक कर देना है। सो मैं सभी आपको हाइड करके बताता हूँ अभी, आप देख सकते हैं बाद में कैसे आपको दिखेगा। सॉरी, आपने इस पर क्लिक करना है लॉन्ग then done. सो आपके पास अभी दो पेज हैं, लेकिन वो वाली ऐप है जो वो हाइड हो गई है, डिलीट नहीं हुई आपकी ऐप से, याद रखना। एंड अगर आपने ये वाले होम स्क्रीन है और इसके अगर आपने ये वाला क्लिक किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐप library जो कि नया फीचर है एप्पल का। सो ऐप library में ऑटोमेटिकली जो कि आपकी सभी ऐप थी वो सारी इसके अंदर चली गई ऐप library में। सो आप देख सकते हैं कैसे इन्होंने रिसेंटली एडेड जो आपने किया है सोशल की ऐप्स सारी एक फोल्डर में चली गई।
सो ऐसे आप देख सकते हैं इंटरटेनमेंट की जो ऐप्स है सारी एक ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करके उसने एक फ़ोल्डर बना के एप्पल ऐप ने आप इसके अंदर डाल दिया। सो ऐसे आप देख सकते हैं गेम्स की अलग सी ऐप हो गई। सो ये ये इनका काफ़ी अच्छा लगा बिकॉज़ आपको बहुत सारी ऐप्स पहले पेज जहाँ पहले आप ऊपर से सर्च करना पड़ता था, अभी आप हाइड कर सकते हैं। अगर आपने फिर से दोबारा लेके आनी है, आपको लॉन्ग प्रेस करना है यहाँ पे, देन क्लिक here. आप कोई भी यहाँ से आपकी लास्ट पेज है जो ऐड करना चाहते हैं इसके ऊपर क्लिक करना है और डन करना है, आपकी जो ऐप है वो ऐड हो जाएगी। ये देख सकते हैं आपका पेज वो वाला ऐड हो गया। सो ये थी एक छोटी सी टिप जो कि काफ़ी चेंजेस लगा एंड बहुत ही अच्छा है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप साइड में लेफ़्ट साइड में क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको काफ़ी सारी ऑप्शंस मिल जाएंगी। अगर आप यहाँ पे भी लॉन्ग प्रेस करेंगे, सॉरी, अगर आप यहाँ पे एडिट क्लिक करेंगे, एडिट पे, देन आप कोई भी widgets जो है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं या ऐड कर सकते हैं। आपको पास प्लस का बटन है ऊपर, और सॉरी एडिट पे जाना है, प्लस का बटन है और यहाँ पे देख सकते हैं आपने क्या ऐड करना है, क्लॉक करना है, नोट्स करना है, यहाँ पे जो जो ऑप्शन दे रखी है वो। ओके, सो अभी आप यहाँ पे थ्री ऑप्शन देख सकते हैं। एक छोटी है सबसे छोटी, उसके बाद थोड़ी सी बड़ी आएगी और बड़ी, ये तीनों में से आप एक ही सिलेक्ट कर सकते हैं। सो मैं आ, आप यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं ऐड विजेट। सो अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके जो कि सर्च पेज में ऐड हो जाएगा। सो अभी आपने इसको उठा के कहीं पे भी अपनी होम स्क्रीन में ऐड करना है तो ऐसे करके आपने यहाँ पे स्क्रॉल करना है, देन डन करना है। सो डन आप देख सकते हैं यहाँ पे दो हो गए। और आ, एक और बात है आपको बताता हूँ मैं, कोई भी आपने यहाँ में से सपोज़ आपने ये वाला उठा लिया, एडिट किया इसको, एडिट वेजेट, देन सॉरी इसको उठाया यहाँ से, और अगर आपने कोई तीसरा फोल्डर नहीं बनाना तो आपने क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है तो ये इसके अंदर ऐड हो जाएगा। ऐड होने के बाद आपको दिखाता हूँ मैं कैसे इसको यूज़ करना है। सो ऐड हो गया, एक तो वेदर शो होने लग गया, आपने स्क्रॉल नीचे करना है, देन आपको जो कि बैटरी कितनी बची है आपका बैटरी का आइकन ऊपर आना स्टार्ट हो जाएगा। आप ऊपर देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी किया हुआ है, जो क्लॉक आ रहा है इसके नीचे करूँगा तो वेदर हो गया। आप अपने हिसाब से कुछ भी इसमें ऐड कर सकते हैं। ये एक बहुत ही अच्छा फीचर है जो कि आपकी काफ़ी हेल्प करेगा, ईजी करेगा आपको यूज़ करने के फ़ोन। सो आप यहाँ में से कुछ भी ऐड करना चाहते हो, आपको बताया एडिट, देन प्लस वाला बटन है उस पर क्लिक करना है, देन आप इसमें से कुछ भी ऐड कर सकते हैं, मैप है, जो भी आपको चाहिए, जो कि आपकी रोज़ यूजेस होती है ऐप्स। सो ये था स्क्रीन का बहुत ही एक अच्छा फीचर।
तो नेक्स्ट फीचर है जो कि आप अपनी बैक अपने बैक फ़ोन के ऊपर आप बैक बटन कैसे ऐड कर सकते हैं, जो कि दो डबल क्लिक करेंगे तो आपका जो भी ऐड करेंगे आप बटन, एक आईफोन ने इसको बटन का नाम दिए रखा है, लेकिन बटन है नहीं पीछे, लेकिन सेंसर है। आपने डबल क्लिक करना है और आप अपना कुछ भी जो भी सेट करेंगे वो आपका ऐड हो जाएगा उस क्लिक करने से। सो पहले सेटिंग्स में जाना है, सेटिंग सेटिंग्स के बाद एसेसिबिलिटीज़ में जाना है। सो अगर यहाँ पे आप ढूंढेंगे नीचे जाके, सॉरी टच में जाएंगे, टच में क्लिक करना है, सबसे नीचे जाएगा बैक टैब। तो बैक टैब पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस मिलेंगी जो कि डबल टैब है and triple tap. So double tap पे आप ऐड करोगे आपको लिस्ट आ, आ जाएगी। यहाँ पे सिस्टम कौन सा क्या आपने ऐड करना है, कौन सा फीचर आपने डबल क्लिक किए हुए आप अपना सीधा जाके वो ऑन कर सकते हैं। सो कुछ भी आप यहाँ में डाउनलोड कर सकते हैं। सो सॉरी आप कुछ भी ऑप्शन में सेलेक्ट करके, सपोज़ मैंने कंट्रोल सेंटर ऐड कर लिया, सो अभी मैं डबल टैप करूँगा तो आप देख सकते हैं सीधा कंट्रोल सेंटर मेरे फ़ोन में खुल गया। सो डबल क्लिक करेंगे तो बंद हो गया। सो अगर आप होम में आए तो अगर आपने ऊपर से स्क्रॉल नहीं करना नीचे, सो आपको पीछे वाले बटन से डबल क्लिक करना है और आपका जो कि जो भी आपने सेलेक्ट किया हुआ है वहाँ पे फंक्शन आइकन वो आपका सेलेक्ट हो जाएगा। तो आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। सो ये एक बहुत ही अच्छा फीचर था। और आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन का, स्पॉटिफाई, Siri का कुछ भी आपको चाहिए और आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा फीचर लगा मुझे और मैं अभी नन पे क्लिक करूँगा, लेटर ऑन मैं सेट कर लूँगा। तो ये था एक अच्छा एक और फीचर। ओके सो नेक्स्ट टिप आप देख सकते हैं कि आप अभी मैं अपने होम स्क्रीन में कोई भी यूट्यूब की वीडियो स्पेशली अब फर्स्ट टाइम जो कि आईफोन में है, आप अपना यूट्यूब का कोई भी वीडियो है, आप पहले तो आप यूट्यूब में प्ले करते थे तो आपका जैसे ही आपने स्क्रीन डाउन नीचे किया Safari वाला पेज और आपका वीडियो भी बिल्कुल ही बंद हो गया। सो अभी आप अपना कोई भी काम कर रहे हैं, सपोज़ आपने ये वीडियो ऑन है और अपना कोई भी मैसेजेस या आप कोई भी फ़ोटो, कोई भी ईमेल रीड कर रहे हैं तो आप अपना डायरेक्टली आप अपना साथ में वीडियो चलेगी एंड साथ में आप अपना और काम कर सकते हैं। सो अभी बताऊंगा ये आप मैंने कैसे ऐड किया। ये यूट्यूब वीडियो चल रही है इसमें। सो ये फर्स्ट टाइम आईफोन ने अभी तक किया है एंड गुड फीचर है। आप अपना काम भी कर सकते हैं और साइड में वीडियो भी देख तक देख सकते हैं। कोई भी नोट्स में कोई भी आप काम कर रहे हैं, मैसेजेस कर रहे हैं किसी को, तो आप प्ले कर सकते हैं video. So first of all आप you need to go Safari. So आपने Safari में जाना है, कोई भी यूट्यूब की वीडियो ओपन करनी है। ये यहाँ पे कोई भी वीडियो है, ये वीडियो इसको प्ले करते हैं।
सो ये वीडियो प्ले हो गई, इसको फुल स्क्रीन मोड कर लेते हैं और आपने यहाँ पे फर्स्ट वाली ऑप्शन देख रहे हैं आप एरो वाली, इसको क्लिक इसको क्लिक करना है। देन क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं अभी आप होम में जा सकते हैं। देन कोई भी आपने काम करना है साइड बाय साइड कर सकते हैं। इसको आप बड़ा छोटा भी कर सकते हैं, स्क्रीन साइड में थोड़े थोड़े चलती रहेगी। देन आप इसको कहीं भी भी मूव कर सकते हैं। सपोज़ आपने कोई मैसेज लिखना है, कुछ भी करना है, सो आप अपने मैसेजेस वगैरह को सेंड कर सकते हैं। नोट्स में कुछ आपने ऐड करना है ऐड कर सकते हैं। अगर स्क्रीन बड़ी करनी है तो दोबारा उसमें क्लिक करके आप ऐड कर सकते हैं। सो ये एक बहुत ही अच्छी टिप थी और बहुत ही अच्छा फीचर है जो कि आज अभी पहली बार हुआ है। पहले हम कोई भी वीडियो देखते थे तो हमें मिनिमाइज़ करके कोई भी किसी कोई कोई भी काम और करना है तो हम करते थे। तो ये एक बहुत ही अच्छा फीचर है, इसका मुझे बहुत पसंद आया। और याद रखना, Safari में ही आपको यूट्यूब खोलना पड़ेगा। अगर आप और किसी क्रोम में साइट में आप यूट्यूब खोलेंगे तो वहाँ पे नहीं वो आपकी होम स्क्रीन में चलेगा। सो आपको याद रखना है हमेशा कि आपने जो कि यूट्यूब है वो Safari में ही खोलना है। देन आपको ये वाली ऑप्शंस मिलेगी, देन आप इसको कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। ये एक बहुत ही अच्छा फीचर था। नेक्स्ट चलते हैं। सो, सबसे बड़ा फीचर जो मुझे लगा, जो कि मेरा फेवरेट है, आप अगर आप यूट्यूब को पहले खोलते थे तो पहले आप कभी भी 4K ऑप्शन सेलेक्ट नहीं कर सकते थे आईफोन में। सो, अभी बड़ी न्यूज़ यही है कि अगर आप 4K वीडियो मैंने प्ले करी है, सो आप इधर थ्री डॉट्स में क्लिक करेंगे तो क्वालिटी क्वालिटी में आप क्लिक करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे। अगर क्वालिटी में क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे कितनी ऑप्शंस मिलेंगी, देखिए आप 144 से स्टार्ट हो रही है, 2160 p 60 HDR पे अभी आप सेलेक्ट करके प्ले कर सकते हैं। वाह, दिस इज़ ग्रेट. ये पहले कभी नहीं हुआ आईफोन में। पहले आपको सिर्फ 180 पिक्सल की जो कि ऑप्शंस मिलती थी, अभी आपको तीन और ऑप्शंस मिलेगी। सो आप अपनी जितना आपका यूट्यूब का सॉरी आपका इंटरनेट कैपेसिटी आपको अलाउ करेगा, आप अपनी 4K वीडियो फ़ोन में देख सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, अभी मैंने प्ले करी है और बहुत ही अच्छा फीचर है। Thank you Apple. So next feature चलते हैं। आपने अगर मैसेजेस में जाना है, जहाँ मैं नोट्स में जाके एक नया नोट बनाता हूँ और अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे बार पे, सॉरी बार में कुछ नहीं आ रहा है। अगर आप इमोजी में क्लिक करेंगे तो आपको एक सर्च इंजन अलग सा मिलेगा जो कि सर्च इमोजी। यहाँ पे आपको बहुत इजी रहेगा, कुछ भी आपने सर्च करना है। आपको सपोज़ मैं बाइक लिखता हूँ, आपको देख सकते हैं कि बाइक की कितनी ऑप्शंस मिल गई है आपको देखने को। अगर मैं डॉग लिखता हूँ तो एक हर ब्रीड डॉग की आपको अलग से देखने को मिल, सॉरी देखने को मिलेगी। सो अभी आपके लिए इजी हो गया है। सर्च इंजन में एक अलग सा टैब बन गया है जो कि आप इजीली सर्च करके आप अपने फ्रेंड्स को सेंड कर सकते हैं।
सो ये भी एक बहुत ही अच्छा फीचर है, आपको इजी रहेगा कुछ भी क्लिक करना, दोबारा आपको कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पहले ऐसे करके हम ढूंढते थे, अभी आपको वो करने की ज़रूरत नहीं है। आपको एक सर्च इंजन अलग सा मिल जाएगा, सिर्फ आपने इमोजी में क्लिक करना है, देन आप कहीं पे भी मैसेज कर रहे हैं व्हाट्सएप और मैसेजेस एंड कहीं पे भी आप कर रहे हैं तो आपको ये काफ़ी हेल्प करेगा। तो ये था एक और टिप। एंड सो और एक नया फीचर है इसमें जो कि आपको बहुत हेल्प करेगा। आप सपोज़ आप कोई भी काम कर रहे हैं तो पहले ऐसे होता था कोई किसी का फ़ोन आया तो आपका पूरा जो भी काम कर रहे हैं आपका स्क्रीन है जो हाइड हो जाता था। अभी आपको फ़ोन आएगा तो आप देख सकते हैं ऊपर मुझे फ़ोन आ रहा है, तो आपको फ़ोन आप जो भी काम कर रहे हैं कर सकते हैं। इसको आपने क्लिक करना है ऐसे, तो अभी डिक्लाइन करना है एक्सेप्ट करना है वो आपकी मर्जी है। तो इसको डिक्लाइन करेंगे आप फिर वहाँ पे चले जाएंगे। सो ये था एक, आपको ऊपर साइड में बाहर शो होगी, पूरा आपका जो स्क्रीन है वो कवर नहीं होगा, फ़ोन किसी का आ रहा है तो। तो ये भी एक बहुत अच्छा फीचर है। सो ये था आज का मेरा मेन मेन जो कि मुझे टिप्स अच्छे लगे। बहुत सारे टिप्स हैं इसमें, आप वेबसाइट में जा। Thank you for watching my video and keep supporting. Please comments में बताओ, लाइक करो and I will see you in next video. Thank you so much. Goodbye for now. Bye bye, take care.